हैलो गईस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस की ओनर 90 फॉन में आप लोग Always On Divelay को कैसे ओफ कर सकते हो अगर आपके पास एक ओनर 90 फॉन है और इस फॉन में जो है आप लोगों को always on display को off करना है जैसे कि आप लोग देख सकते गाइस मेरे phone में जो है always display on यहाँ पर enable है ठीए गाइस तो यहाँ पर जब भी आप लोग अपने screen को जो है lock करोगे या गलती से screen पर touch भी कर दोगे तो यहाँ पर आपका जो display है वो on हो जाएगा लेकिन lock नहीं खोल सकते इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर click करना होगा अपने power बटन पर तो अगर आप लोगों को जो है यह problem देखने को मिल रही है दिक्कत हो रहा है आपको जो है always on display के बारे में तो इसको जो है कैसे off कर सकते होगा इस तो आज के वीडियो में मैं इसी बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं Always On Display को जो है ओफ करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फोन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा Home Screen and Wallpaper का तो इस Home Screen and Wallpaper के option पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा always on display का तो इस always on display के option पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो पहला वाला option है जो on है देख सकते हैं इसको simply click करके हम off कर देंगे लेकिन यहापर कोई भी Always On Display शो नहीं हो रहा तो कुछ इस तरीगे से जो आप लोग अपने Honor 91 में Always On Display को Off कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीचे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीचे मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में दब तक के लिए बाई बाई